सो ही नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक और नई वीडियो में स्वागत है। तो यहाँ पे यार Redmi Note 7 Pro के लिए एक और नई ई रोम का अपडेट आ गया है, जो कि यहाँ पे यार Stable version पे बेस्ड आपको देखने को मिलती है। यहाँ पे अगर आपको दिखाऊं तो आप देख सकते हो MIUI 12.0.3.0 Xiaomi EU ROM आपको देखने को ये मिल जाती है और काफ़ी इंटरेस्टिंग फीचर्स के साथ यहाँ पे ये लेटेस्ट अपडेट आपको देखने को मिलती है, जिसको आप चाहो तो अपने आप Redmi Note 7 Pro के अंदर भी इसको इंस्टॉल कर पाओगे। तो चलो बिना टाइम गवाए इस वीडियो में आपको यहाँ पे दिखाता हूँ Xiaomi MIUI EU ROM for Redmi Note 7 Pro, जिसमें लेटेस्ट अपडेट आया है MIUI 12.0.3.0 का। देखते हैं क्या क्या नया आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे इंडिया के अंदर भी Redmi Note 7 Pro के लिए Stable अपडेट रोल आउट हो चुकी है, लेकिन थोड़े बहुत बग्स और थोड़ी लैग वगैरह के साथ वो आती है। अगर आपने उसकी वीडियो नहीं देखी है तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप जाके देख सकते हो। ये Xiaomi EU ROM रहती है चाइना रोम के ऊपर बेस्ड, और लेकिन इसके अंदर जितने भी चाइनीज फालतू के स्टफ रहते हैं उन सभी को हटा दिया जाता है, साथ ही साथ कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स को भी ऐड किया जाता है। एंड यहाँ पे यार आपको गूगल प्ले स्टोर वगैरह का सभी का सपोर्ट इसके अंदर देखने को मिलता है। अगर ऑल स्पेक्स में चलें तो आप देख पाओगे सीपीयू इन्फो कितनी बड़ी पूरी इसके अंदर शो करता है। नीचे एंड्रॉइड 10 आपको मिल जाती है और 0901 का आपको एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच इसके अंदर देखने को मिल जाता है। सबसे पहले अगर हम बैक चलें तो एक चीज़ आप यहाँ पे नोटिस कर पाओगे कि यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है सुपर वॉलपेपर। अगर मैं आपको यहाँ पे बताऊं कि सुपर वॉलपेपर आपको अलग से इंस्टॉल करने की इसके अंदर बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि सुपर वॉलपेपर इसके अंदर पहले से ही प्री इंस्टॉल्ड आपको देखने को मिलने वाला है। जी हाँ, इसके अंदर सुपर वॉलपेपर पहले से ही आता है, लेकिन उससे पहले हम देख लेते हैं कुछ चीज़ें जो कि आपको इसके अंदर नई देखने को मिल जाती है। जैसे कि अगर आप लॉक स्क्रीन में चलोगे तो यहाँ पे आप देख पाओगे कि आपको चार्जिंग एनिमेशन काफ़ी सारे अलग अलग तीन तरीके के देखने को मिल जाते हैं, जो कि आपको ग्लो, फ्लो, फ्लो, ग्लो और वेव देखने को मिलता है। काफ़ी अच्छे अच्छे यहाँ पे आपको चार्जिंग एनिमेशन देखने को मिलते हैं। और ये स्टेबल रोम है तो इसके अंदर आ गया है, यानी काफ़ी जल्दी आपको इंडिया के अंदर भी ये देखने को मिल जाएगा विदाउट एनी डाउट। उसके अलावा ग्लैंस फॉर मी वगैरह आपको सारे पुराने फीचर मिलते हैं। थोड़ा सा नीचे अगर हम चलें तो डिस्प्ले के अंदर अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको सारे पुराने ही फीचर हैं, लेकिन यहाँ पे ये चाइनीज रोम के ऊपर बेस्ड है तो यहाँ पे आप देख पाओगे कि फॉन्ट साइज, टेक्स्ट साइज और फॉन्ट का वेट को जो चेंज करने का है ना, उसका ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, जिसको आप बोल्ड कर सकते हो, थोड़ा सा लाइट कर सकते हो, डार्क कर सकते हो, तो इसका भी ऑप्शन इसके अंदर आपको देखने को मिल जाता है। उसके अलावा थोड़ा सा नीचे आओगे तो कंट्रोल सेंटर नोटिफिकेशन शेड का आपको ऑप्शन दिख ही जाएगा। ये चीज़ तो हमारे पास पहले भी थी तो ये पुराना ही ऑप्शन मिलता है। लेकिन अब नीचे थोड़ा सा आप देखोगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलता है ऑटो रोटेट स्क्रीन के नीचे अलाउ ऑल रोटेशन। तो ऑटो रोटेट तो आपको पता ही, कोई भी ऐप खोलोगे तो रोटेट कर देता है, ये ऑटोमेटिकली उसका ऑप्शन है। लेकिन नीचे आप देख रहे हो ना अलाउ ऑल रोटेशन, अगर आप इसको ऑन करते हो तो अब यहाँ पे देखो मैजिक मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पे मैं मैसेजिंग ऐप ओपन करता हूँ और ऑटो रोटेशन ऑन है तो यहाँ पे देखो ये रोटेट होके इस तरीके से हो गया। अब हमने ये ऑल आउ ऑल रोटेशन कर दिया था, तो अगर मैं इधर इसको नीचे करूंगा तो ये इस तरीके से भी हो जाएगा। यानी अलाउ रोटेशन से अब आप चारों तरफ में किधर भी रोटेट करना चाहो उधर अपने फ़ोन को रोटेट कर सकते हो और उधर से यूज़ कर सकते हो। लेकिन थोड़ा सा अजीब सा है ये फीचर, क्योंकि हर जगह ये काम नहीं करता है, सिर्फ कुछ ऐप्स वगैरह में ही काम करता है। अगर मैं नॉर्मल स्क्रीन में चाहूँ कि मैं उसको उल्टा यूज़ करूँ तो वो यहाँ पे नहीं होता है। अगर हर जगह होता ना तो काफ़ी कूल सा रहता, लेकिन फिलहाल सिर्फ एप्लीकेशन के लिए है। अगर आप कोई भी एप्लीकेशन ओपन करते हो तो उसके अंदर ये वर्क करता है। सेटिंग्स के अंदर देखो वर्क नहीं करता है, लेकिन काफ़ी कूल फीचर यहाँ पे ये है जो कि आपको देखने को मिलने वाला है और काफ़ी अच्छा यहाँ पे मुझे ये इंटरेस्टिंग फीचर लगा है इसके अंदर जो आपको मिलता है। उसी के अलावा और चीज़ों की बात करें तो होम स्क्रीन में आपको पता ही होगा कि यहाँ पे आपको दो चीज़ों का ऑप्शन मिलता है, या तो आप ऐप वॉल्ट लगा सकते हो या आप सभी का फेवरेट I think आप होगा गूगल डिस्कवर को लगा सकते हो। तो इसका भी ऑप्शन आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है। जैसे कि मैंने इस टाइम गूगल डिस्कवर को यूज़ करा हुआ है। आप ये होम स्क्रीन में माइनस वन स्क्रीन में जाके आप इसको सेट कर पाओगे और यहाँ पे आप इसको यूज़ कर पाओगे। माइनस वन पता नहीं क्यों नाम रखा है, जो कि मुझे I don't know क्यों अच्छा नहीं लगता है। लेकिन एक और फीचर यहाँ पे आपको स्पेशल मिल जाता है जो कि इंडियन यूजर्स के लिए है, वो है यहाँ पे डेटा यूजेस का ऑप्शन। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको डेटा यूजेस कंट्रोल सेंटर के अंदर ही ऊपर मिल जाता है। इसके लिए आपको कोई भी अलग से एप्लीकेशन वगैरह की डालने की जरूरत नहीं पड़ती है। साथ ही साथ ये ऑफिशियली है और ये अच्छे से वर्क भी यहाँ पे करता है। डेली यूजेस आपको यहाँ पे दिखाएगा, जो भी चीज़ आपने कितना डेटा वगैरह यूज़ करा वो सभी चीज़ आपको इसके अंदर देखने को मिल जाती है। तो ये भी एक काफ़ी अच्छा सा ऑप्शन यहाँ पे मिलता है और आपको इसमें देखने को मिल जाता है। इवन यहाँ पे आप देखोगे तो सिंक वगैरह का भी ऑप्शन इसी के अंदर नीचे देखने को मिल जाएगा कंट्रोल सेंटर में, तो कंट्रोल सेंटर में भी आपको कोई भी इशू नहीं आएगा। उसी के अलावा बहुत सारे लोगों की रिक्वेस्ट रहती है कि यार यहाँ पे हम सर्च बार ना जो नीचे बॉटम रहता है उसमें लगा पाएँ तो वो कितना कूल रहता है। ये रियलमी ने फीचर पहले ही दे चुका है, लेकिन MIUI अभी यहाँ पे यार इंडिया में नहीं लेके आया है। लेकिन आप इस रोम के अंदर इसको सेट कर पाओगे। होम स्क्रीन के अंदर जाके आपको simply home screen search bar के ऑप्शन को ऑन करना है और सर्च बार प्रोवाइडर में आपको गूगल को चूज करना है और ईजिली आपका सर्च बार नीचे आ जाता है। उसी के अलावा icon size, hide app icon वगैरह के सभी ऑप्शन इसके अंदर आपको नॉर्मल से देखने को मिलते हैं। उसी के अलावा अगर आप वॉलपेपर में चलें तो यहाँ पे आप देखोगे कि आपको चलना है माई पेज में वॉलपेपर्स के अंदर, और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा सुपर वॉलपेपर का सेक्शन अलग से ही यहाँ पे देखने को मिलता है। कुछ भी आपको अलग से इंस्टॉल करने की ज़रूरत इसके अंदर नहीं पड़ने वाली है। यहाँ पे आप देख सकते हो नया आपको होम वाला मार्स का आपको देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे आपको ये फेयरवे स्काई आपको देखने को मिल जाता है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो सैटर्न के वॉलपेपर। ये सभी चीज़ आपको इसके अंदर देखने को मिल जाती है और बहुत ही सीमलेसली बिना किसी लैग हैंग के ये आपके फ़ोन के अंदर वर्क करता है। तो इसमें भी आपको एज यूजुअल कोई भी एरर प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। पासवर्ड सिक्योरिटी में फेस अनलॉक, फिंगरप्रिंट सेंसर सब अच्छे से वर्क करता है, कोई भी आपको इशू इसके अंदर भी यहाँ पे नहीं आता है।
अब यहाँ पे बात करें प्राइवेसी एंड प्रोटेक्शन में, तो इसमें काफ़ी इंटरेस्टिंग ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, जो कि आप देख सकते हो परमिशन नोटिफिकेशन। इसमें क्या है यार, अभी ये MIUI 12 का नया फीचर है कि अगर आप इसको ऑन कर देते हो तो आप कोई भी एप्लीकेशन ओपन कर रहे हो या कोई एप्लीकेशन आपका बैकग्राउंड में है, कोई आपका बैकग्राउंड में कैमरा ओपन कर लिया है, कोई माइक आपका ओपन कर लिया है, कोई आपकी लोकेशन ओपन कर लिया है, तो उसके बारे में ये आपको ऊपर छोटा सा नोटिफिकेशन देगा कि ये एप्लीकेशन है भाई साहब जो आपका यहाँ पे कुछ यूज़ कर रहा है। ये काफ़ी अच्छा फीचर मिलता है, लेकिन ये फिलहाल के लिए इंडिया के अंदर ये नहीं आया है। और इसी के अलावा आप यहाँ पे ऑल ऐप्स में टैप करोगे तो आप यहाँ पे देख पाओगे कि आपने पिछले कौन कौन से ऐप्स अपने आप ही खोले हैं, अपने आप ही यहाँ पे वर्क हुए हैं। देख सकते हो मी पे जैसे कि देख सकते हो ऑटो स्टार्ट हुआ है, डिवाइस हेल्थ वगैरह ये सब ऑटो स्टार्ट हुए हैं या कौन से आपने खुद स्टार्ट किए हैं, ये सभी चीज़ों का आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है। यानी आप पूरा कंट्रोल आपके फ़ोन का हो जाता है आपके हाथ में कि कौन सा ऐप क्या कब आपका यूज़ कर रहा है। तो ये भी सभी चीज़ इसके अंदर मिलती है। बैटरी परफॉर्मेंस आपको नॉर्मल मिलेगी, जिसमें अल्ट्रा बैटरी सेवर मोड आप यहाँ पे देख सकते हो और बैटरी यूजेस वगैरह देख पाओगे, ये सभी चीज़ आपको मिलती है। एडिशनल सेटिंग में भी आपको फुल स्क्रीन डिस्प्ले मिल जाती है, जिसमें आप यहाँ पे नॉच या नीचे वाला जो बार है इसको हाइड करना चाहो तो आप कर पाते हो, इसका भी ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। उसी के अलावा इसके अंदर स्क्रीन टाइम का सपोर्ट मिलता है, जो कि काफ़ी कूल यहाँ पे है, जो कि डिजिटल वेलबींग की जगह यहाँ पे आपको मिलता है। इसमें आप लिमिट वगैरह भी लगा सकते हो, कितने टाइम अनलॉक किया ये सब भी आप यहाँ पे देख सकते हो। तो ये सभी चीज़ भी आपको इसके अंदर देखने को मिल जाती है। उसके अलावा फोकस मोड भी आपको इसके अंदर देखने को मिलता है, जिसको आप फोकस के लिए यहाँ पे यूज़ कर पाओगे। ये भी एक अच्छी अच्छा सा वेरिएशन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। उसके अलावा स्पेशल फीचर में काफ़ी सारे अलग अलग फीचर मिलते हैं। हालांकि गेम टर्बो वगैरह में कोई नई चीज़ नहीं है, ये ना ही वीडियो टूल बॉक्स में कोई नई चीज़ मिलती है। फ्लोटिंग विंडो आपने देखा होगा, वो भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है, जिसको आप इजीली यूज़ कर पाओगे। फ्लोटिंग विंडो में भी कोई आपको प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं आती है। अगर मैं यूट्यूब में दिखाऊँ आपको यहाँ पे ओपन करके और इसी में हम चले तो यहाँ पे आप देख पाओगे कि इसके अंदर भी फ्लोटिंग विंडो आपकी वर्क नहीं करेगी यूट्यूब में। तो ये चीज़ यार कंपनी ने ही यहाँ पे बंद कर रखी है कि आपको नहीं वर्क करेगी फ्लोटिंग विंडो यूट्यूब के अंदर। MIUI लैब वगैरह का भी आपको काफ़ी सारे ऑप्शन यहाँ पे मिल जाते हैं। अब ये सब चीज़ को छोड़ें तो और नई चीज़ देखें तो आपको यहाँ पे देखो पूरा नया वाला कैमरा देखने को मिल जाता है इसके अंदर। उसी के अलावा इसके अंदर आपको डायनेमिक शॉट्स लेने का भी ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाएगा, जिसमें आपको तीन चार शॉट्स एक साथ ले लेता है, वो चीज़ आपको देखने को मिलती है। यही नहीं, यहाँ पे अगर हम चले इसकी गैलरी के अंदर तो गैलरी में सबसे बड़ा चेंज यहाँ पे आपको देखने को मिलता है, जिसमें अगर आप मोर में टैप करोगे तो यहाँ पे आपको रिकॉग्नाइज टेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा। जैसे कि आपने गूगल लेंस में देखा होगा, आप उससे कुछ भी स्कैन करो फोटो वगैरह तो उसमें जो भी टेक्स्ट रहता है वो स्कैन कर लेता है। तो उसी तरीके से ये मी भी यहाँ पे अपना कर रहा है, लेकिन ये फिलहाल यार बीटा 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 स्टेज में है और थोड़े से टाइम इसमें ज़्यादा लगता है और ज़्यादा एक्यूरेट नहीं है फिलहाल के लिए तो। लेकिन ये ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है जो कि ये काफ़ी अच्छा यहाँ पे रहता है। टाइम काफ़ी लेता है हालांकि टेक्स्ट को रीड करने में, लेकिन ये आपको देखने को मिलता ही है। उसी के अलावा आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा सेट एज वीडियो वॉलपेपर वगैरह का ऑप्शन। लेकिन अगर हम चलें एडिट में और फिल्टर्स में चलें तो आपको यहाँ पे सारे नए फिल्टर्स देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि आप देख सकते हो रिट्रीवा, सेज और यहाँ पे आपको साइबर पंक वगैरह का भी नया फिल्टर सभी इसके अंदर देखने को मिल जाता है, जिसको आप इजीली यूज़ कर पाओगे। एंड स्काई मोड भी आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएगा, जो कि आपकी बैकग्राउंड की स्काई चेंज करने के लिए काफ़ी अच्छा यहाँ पे रहता है। उसी के अलावा आपको इसके अंदर भी कुछ और नए फीचर्स जैसे कि टू आपको वाटर मार्क वगैरह लिखने का, साइन करने का, ये सभी चीज़ों का ऑप्शन इसके अंदर देखने को मिल जाता है। इवन यहाँ पे अगर हम चले नोट्स के अंदर, और मैंने इसके ऊपर एक पहले वीडियो भी बनाई थी कि यहाँ पे आप नोट्स के अंदर आप यहाँ पे ड्राइंग वगैरह भी कर सकते हो, जैसे कि मैंने यहाँ पे करी हुई है, आप देख सकते हो। यहाँ पे अगर कुछ भी करना चाहो आपको ड्राइंग के लिए पूरी पेंसिल्स वगैरह का पूरा ऑप्शन इसके अंदर मिलता है। कुछ भी आप यहाँ पे टाइप करना चाहो, जैसे कि मैं आपको बार बार कहता हूँ कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करो यार, थोड़ी सी मोटिवेशन मिलती है। तो उस तरीके से यहाँ पे सभी चीज़ों का ऑप्शन आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है। और काफ़ी स्मूथ रोम यहाँ पे देखने को लिए मिलती है, जो कि मैंने बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं करी थी। और आप इसको अपने Redmi Note 7 Pro के अंदर इंस्टॉल कर सकते हो। इंस्टॉल करना काफ़ी ज़्यादा ईजी है, लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। बस आपको क्या करना है, आपको जाना है अपनी टी डब्ल्यू पी रिकवरी में और इसी फाइल को बस फ्लैश कर देना है, और कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत आपको नहीं पड़ने वाली है। लेकिन अगर आपको कोई भी दिक्कत आती है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में या आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। वहाँ पर मैं ज़रूर से आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करूँगा अगर कोई भी दिक्कत आपको आज देखने के लिए मिलती है। तो फिलहाल तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलूंगा आपसे एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए take care, bye bye, see you next video.